हे गाइस, पिछले एक वीडियो में मैंने आपको Cambodia में Koh Ker के प्राचीन पिरामिड में 30 फीट के क्रिस्टल लिंगम के लिए अपनी खोज दिखाई थी और दिखाया था कि कैसे इस हिंदू मंदिर का उपयोग देवताओं से संपर्क करने के लिए किया जा सकता था। आइए इस वीडियो में मंदिर के रहस्यों के बारे में और जानें। सभी बातों से आप मेरी इस बात से सहमत होंगे कि यह एक नियमित हिंदू मंदिर जैसा नहीं दिखता है, लेकिन जब आप इसे हवा से देखते हैं तो यह और भी अजीब लगता है। पिरामिड कॉम्प्लेक्स एक तकनीकी ड्राइंग की तरह दिखता है, एक सर्किट का ब्लूप्रिंट। बस पूरे सेटअप को देखें। शादी के केक की तरह एक दूसरे के ऊपर खड़ी सात संकेंद्रित वर्गों की एक श्रृंखला और एक विशाल क्रिस्टल रॉड जो एक समय में इसके केंद्र में खड़ी थी, जो कि 30 फीट के कॉर्ड से बनी थी। ऐसा लगता है कि यह किसी प्रकार का प्राचीन प्रसारण स्टेशन है जो संचार कर रहा था और संकेतों को प्राप्त कर रहा था। अब हम पहले ही पिरामिड के शीर्ष पर रखे गए विशाल क्रिस्टल लिंगम के बारे में बात कर चुके हैं, लेकिन यह एकमात्र लिंगम नहीं है जो इस परिसर में मौजूद है। जमीनी स्तर पर भी एक और विशाल लिंगम रखा गया था और यह इस ईंट की संरचना के अंदर स्थित है, जो कि एक नुकीले शीर्ष के साथ एक कच्चे पिरामिड की तरह भी दिखता है। जैसे ही मैं उत्सुकता से उसके पास गया और लिंगम को देखने के लिए अंदर देखा तो मैंने पाया कि यह लिंगम भी गायब है। आप केंद्र में विशाल छेद देख सकते हैं, एक विशाल योनि जिसमें कभी एक लिंगम था। मेरा मतलब है कि यह विशाल है। अकेला आधार 6 फीट लंबा और 6 फीट चौड़ा है। इसके अंदर एक विशाल लिंगम रहा होगा। आकार को देखते हुए हम देख सकते हैं कि यह शिवलिंग भी जमीनी स्तर से करीब 15 फीट ऊंचा रहा होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि 1000 साल पहले यहाँ एक विशाल लिंगम मौजूद था, लेकिन क्या यह लिंगम क्रिस्टल क्वार्ट्ज से बना था? क्या यह संभव है कि रेडियो प्रसारण और संकेतों को प्राप्त करने के उद्देश्यों के लिए एक दूसरा क्रिस्टल लिंगम भी बैकअप के रूप में रखा गया हो? सबसे महत्वपूर्ण बात, ये लिंगम कैसे दिखते थे? इन लिंगमों का आकार क्या था? मैं यह इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि प्राचीन Cambodia में लिंगम कई अनूठी आकृतियों और डिजाइनों में बनाए गए थे। आमतौर पर हम लिंगम को केवल बेलनाकार संरचनाओं के रूप में सोचते हैं, लेकिन कंबोडियन लिंगम कई अद्वितीय आकार में आते हैं। तो ये क्रिस्टल लिंगम कैसे दिखते थे?
क्या उनके पास कई एंटीना या तार जैसे ट्विस्ट भी थे? आप सोच सकते हैं कि यह पता लगाने का कोई तरीका नहीं है कि ये लिंगम कैसे दिखते थे, क्योंकि अब वे चले गए हैं। लेकिन मुझे कुछ बहुत दिलचस्प मिला है। कुछ स्थानीय लोग इस मंदिर को सहस्रलिंग मंदिर कहते हैं। वर्तमान नाम जैसे Koh Ker, प्रसाद प्रांग आदि सभी आधुनिक नाम हैं, लेकिन स्थानीय लोगों से पता चलता है कि ये पूरा क्षेत्र मूल रूप से लिंगपुरा के नाम से जाना जाता था और इस मंदिर को सहस्रलिंग के रूप में जाना जाता था। याद रखें, Cambodia में कई स्थल हैं जिन्हें सहस्रलिंग कहा जाता है। मैंने आपको पहले ही दो स्थल दिखाए हैं जो पानी के नीचे हैं। स्थानीय लोगों द्वारा दोनों को सहस्रलिंग के रूप में जाना जाता है और दोनों में हजारों लिंगम हैं और Koh Ker पिरामिड परिसर को भी कभी-कभी सहस्रलिंग भी कहा जाता है। यह अजीब है क्योंकि संस्कृत में सहस्र का अर्थ एक हजार होता है, तो इस सहस्रलिंग मंदिर में भी एक हजार लिंग होने चाहिए, लेकिन केवल दो लिंगम के प्रमाण मिलते हैं। शेष नौ सौ अट्ठानवे लिंगम कहाँ हैं? प्रारंभ में मैंने यह मान लिया था कि वे सभी लिंगम पिरामिड के नीचे दबे हुए होंगे या पिरामिड के कक्षों के अंदर होंगे, लेकिन जैसे ही मैंने घूमना शुरू किया मुझे कुछ आश्चर्यजनक मिला। आहते के दीवार के ऊपर ये अजीबोगरीब चीजें क्या हैं? क्या ये लिंगम हैं? उनका इतना अनोखा आकार क्यों है? ये आधुनिक समय की वैक्यूम ट्यूब या इलेक्ट्रॉन ट्यूब की तरह दिखते हैं, जो ऐसे उपकरण हैं जो इलेक्ट्रॉन के बीच बहते विद्युत प्रवाह को नियंत्रित करते हैं। मेरा मतलब है कि उनके बीच समानता को देखें, वे लगभग एक समान हैं। सतह पर मोड़ के निशान देखें, आप उन्हें छेनी से नहीं बना सकते हैं। वे खराद तकनीक का उपयोग करके बनाए गए थे, अन्यथा इस आकार को प्राप्त करना असंभव है। और चिकने नुकीले सिरे को देखें जो हमें एक रॉकेट की याद दिलाता है। यह निश्चित रूप से आपको बुलेट या रॉकेट की याद दिलाता है, क्योंकि उन सभी को जानबूझकर एरोडायनेमिक रूप से डिजाइन किया गया है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि ये चारों ओर रखे गए नौ सौ अट्ठानवे लिंगम थे। ये बहुत ही अनोखे आकार के लिंगम हैं जो मंदिर परिसर के चारों ओर स्थित हैं। ये वैक्यूम ट्यूब के आकार की संरचनाएं किसी तरह ऊर्जा संचरण के लिए कहाँ उपयोग की गई थी? जब आप इन वैक्यूम ट्यूब्स लिंगम को हवा से देखते हैं तो वे बड़े करीने से लगे हुए लगते हैं और वे बाहरी दीवारों पर पूरी तरह से व्यवस्थित हैं, लगभग एक सर्किट बोर्ड पर पिन की तरह।
कुछ और भी बहुत अजीब है। सभी लिंगमों को देखें। सभी वैक्यूम ट्यूब्स बलुआ पत्थर से बने हैं और बलुआ पत्थर बिजली का अच्छा संवाहक होता है। और देखें कि ये सभी वैक्यूम ट्यूब्स कहाँ से जुड़ी हुई हैं। उन्हें हमेशा लेटराइट नामक सामग्री से बने ब्लॉक्स में प्लग किया जाता है। अब लेटराइट लोहे में बहुत समृद्ध है और इसे विद्युत चुंबक में बदला जा सकता है। यदि आप पूरे मंदिर परिसर को देखें तो ऐसा कोई स्थान नहीं है जहां आपको गलती से विपरीत संयोजन मिल जाए। आप देखते हैं कि ये वैक्यूम ट्यूब्स हमेशा बलुआ पत्थर से बनी होती हैं, लेटराइट से नहीं, और उन्हें कभी भी बलुआ पत्थर से नहीं जोड़ा जाता है। उन्हें हमेशा लेटराइट ब्लॉक्स में प्लग किया जाता है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि इसका एक वैज्ञानिक कारण था। हाईली कंडक्टिव लिंगम को एक कारण से विद्युत चुंबकों में प्लग किया गया था। यदि यह केवल वास्तुकला या सजावट के लिए किया जाता तो वे आसानी से कुछ स्थानों पर पत्थरों को आपस में बदल लेते। लेकिन एक और अजीब विशेषता है जो इस बात की पुष्टि करती है कि यह किसी प्रकार की ऊर्जा साइट या रेडियो प्रसारण साइट है। यह कृत्रिम तालाब जिसे पिरामिड के ठीक सामने खोदा गया है। सभी उच्च ऊर्जा स्थल और प्रसारण ट्रांसमीटर शीतलन प्रणाली का उपयोग करते हैं। इस तालाब को पिरामिड परिसर के लिए शीतलन प्रणाली के रूप में बनाया गया था। यही कारण है कि इसे दो विशाल लिंगमों के बीच खोदा गया था। पिरामिड के ऊपर एक लिंगम रखा गया था और दूसरा इस ईंट के ढांचे के अंदर था और तालाब को बीच में डिजाइन किया गया था। यह पिरामिड परिसर रहस्यों से भरा है। हम इसकी कई विशेषताओं को नहीं समझते हैं। उदाहरण के लिए हम नहीं जानते कि जंगल के बीच में एक पिरामिड परिसर को क्यों बनाया गया था, Cambodia के प्राचीन शहरों से बहुत दूर। हम नहीं जानते कि इसमें इतने सारे लिंगम क्यों रखे गए। हम नहीं जानते कि पिरामिड के अंदर क्या है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि कुछ और भी चौंकाने वाला है। इतिहासकार इस बात से सहमत हैं कि इस साइट को बंद कर दिया गया था और जल्दबाजी में छोड़ दिया गया था, जैसे कि संपूर्ण स्थान किसी प्रकार के वायरस या छूत की बीमारी से प्रभावित था। क्या प्राचीन बिल्डरों ने किसी प्रकार की उन्नत विकिरण तकनीक की कोशिश की थी? क्या इसने किसी प्रकार की संक्रामक बीमारी पैदा की? क्या इसने यहाँ की पूरी सभ्यता को नष्ट कर दिया? कृपया मुझे अपने विचार कमेंट सेक्शन में बताएं। मैं प्रवीण मोहन, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब करना ना भूलें और सभी अपडेट्स पाने के लिए घंटी के बटन को भी क्लिक करें। कृपया इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मैं आपसे जल्द बात करूंगा। बाय।